हेलो स्टूडेंट्स, हम पढ़ रहे थे आवृतबीजी पादपों में जनन, और अब तक हमने पढ़ लिया था कि आवृतबीजी पादपों में जनन की प्रक्रिया जो है वो दो प्रकार से होती है। पहली अलैंगिक जनन और दूसरी लैंगिक जनन। अलैंगिक जनन में हमने पढ़ा था कि जो बिना निषेचन के होने वाला जनन है, <clears throat> बिना निषेचन, तो बिना निषेचन या बिना युग्मक संलयन, बिना निषेचन या बिना युग्मक संलयन के होने वाला जनन क्या कहलाता है? अलैंगिक जनन कहलाता है। और इसी प्रकार से लैंगिक जनन में हमने पढ़ा था कि निषेचन के फलस्वरूप, तो ये निषेचन के फलस्वरूप होगा। आगे जाकर के हम इसको और विस्तार से पढ़ेंगे, फिलहाल इतना सा ध्यान रखिए कि लैंगिक जनन क्या होता है, निषेचन की प्रक्रिया के फलस्वरूप होता है। तो बिना निषेचन के होने वाला या बिना युग्मक संलयन के होने वाला जनन क्या कहलाता है? अलैंगिक जनन कहलाता है। और हमने पढ़ा था कि अलैंगिक जनन भी कितने प्रकार का होता है? अलैंगिक जनन भी दो प्रकार का होता है, एक होता है अनिषेक बीजता और एक होता है कायिक प्रवर्धन। ये भी हमने कल की क्लास में पढ़ लिया था कि अनिषेक बीजता में क्या होता है। अनिषेक बीजता में हमने पढ़ा था कि जो पादप है, पादप, इस पादप का निर्माण तो बीज से ही होता है, बीज से ही होता है, परंतु बीज का निर्माण बिना निषेचन के ही हो जाता है। सामान्यतः बीज का निर्माण जो है लैंगिक जनन में होता है और निषेचन के फलस्वरूप होता है, लेकिन यहाँ अनिषेक बीजता में क्या होगा, पादप का निर्माण बीज से ही होगा, परंतु बीज कैसे बनेगा, बिना निषेचन के बनेगा। तो ये प्रक्रिया अनिषेक बीजता कहलाती है। हम इस पे भी पढ़ चुके थे पहले, समझ चुके हैं इसको पूरा। कायिक प्रवर्धन में भी हमने पढ़ लिया था कि पादप के कायिक भाग, पादप के कायिक भाग कौन होते हैं, जनन भागों को छोड़ करके सारे भाग कायिक भाग होते हैं। सामान्यतः हम समझते हैं कि जड़, तना व पत्ती जो है वो पादप के कायिक भाग होते हैं, परंतु ऐसा नहीं है केवल जड़, तना, पत्ती ही कायिक भाग नहीं होते हैं। पुष्प के सॉरी पादप के समस्त भाग कायिक भाग होते हैं, केवल जननांगों को छोड़ करके, यानी पुमंग और जायांग को छोड़ दिया जाए तो पुमंग और जायांग को छोड़ करके पादप के लगभग सभी भाग क्या होते हैं, कायिक भाग होते हैं। और इवन ये भी कह सकते हैं कि पुमंग और जायांग में भी केवल वो कोशिकाएं जो नर युग्मक और मादा युग्मक का निर्माण करती है, उनको छोड़ करके बाकी जितनी भी द्विगुणित कोशिकाएं हैं वो सब कायिक भाग के अंतर्गत आती है। और उनसे कोई नया पादप बन जाए, यानी यहाँ पर मैं कह सकता हूँ कि कायिक प्रवर्धन में जड़, तना, पत्ती तो आएगी ही सही, लेकिन जननांग भी आ सकते हैं।
यानी पुमंग और जायांग भी आ सकते हैं, लेकिन कब? द्विगुणित अवस्था में। अगर इन्होंने अर्धसूत्री विभाजन करके युग्मक बना लिया तो फिर वो कायिक भाग नहीं है, लेकिन ये द्विगुणित अवस्था में है तो ये भी पुष्प का क्या या पादप का क्या माना जाएगा? कायिक भाग ही माना जाएगा। तो इस प्रकार से ये कायिक भाग होते हैं और इनसे कोई नया पादप बनता है तो इनसे जो नया पादप बनने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? कायिक प्रवर्धन कहलाती है। और आज हमें इसको ही आगे पढ़ना है कि ये कायिक प्रवर्धन भी कितने प्रकार का होता है। तो कायिक प्रवर्धन भी दो प्रकार का होता है। कायिक प्रवर्धन भी दो प्रकार का होता है। एक होता है प्राकृतिक कायिक प्रवर्धन और दूसरा इसका टाइप है कृत्रिम कायिक प्रवर्धन। देखिए नाम से स्पष्ट है प्राकृतिक कायिक प्रवर्धन में क्या होता है और कृत्रिम कायिक प्रवर्धन में क्या होता है। अगर पादप के कायिक भाग, यदि पादप के कायिक भाग जैसे जड़, तना व पत्ती, पादप के कायिक भाग जैसे जड़, तना व पत्ती, ये स्वयं ही विभाजन करके या जननांग भी हो सकते हैं, स्वयं ही विभाजित करके, विभाजित होकर के या विभाजन करके नए पादप का निर्माण करें, इसमें मनुष्य का या अन्य किसी जीव जंतु का कोई हस्तक्षेप नहीं हो। जड़ तना पादप के कायिक भाग जड़ तना व पत्ती स्वयं ही विभाजन करके नए पादप का निर्माण करते हैं, तो ये जो प्रवर्धन है कायिक प्रवर्धन, ये क्या कहलाएगा? प्राकृतिक कायिक प्रवर्धन कहलाएगा। लेकिन यह प्रक्रिया मनुष्य के हस्तक्षेप से हो, यानी स्वयं विभाजन करके नया पादप ना बनाए, बल्कि मनुष्य के हस्तक्षेप से जो है इन संरचनाओं से नया पादप बने। फॉर एग्जाम्पल हमने देखा है कि जैसे गुलाब है और गुलाब की टहनी को हम क्या करते हैं, यहाँ से कट करके अन्यत्र मिट्टी में रोपित कर देते हैं और वहाँ पर एक नया गुलाब का पादप बन जाता है। तो यहाँ पर भी नया पादप किससे बना है? तने से बना है, तना ही माना जाएगा टहनी को भी, तो तने से बना है। लेकिन तने ने स्वयं नया पादप नहीं बनाया है, बल्कि इसमें किसका हस्तक्षेप रहा है? मनुष्य का। तो मनुष्य के माध्यम से हमने, यानी कि हमने इसको यहाँ से काटा है और यहाँ रोपित किया है, तब जाकर यहाँ नया पादप बना है। तो इस प्रकार से अगर मनुष्य के या अन्य जीव जंतुओं के हस्तक्षेप से कायिक प्रवर्धन हो रहा है तो फिर ये क्या कहलाएगा? कृत्रिम कायिक प्रवर्धन कहलाएगा। तो इस प्रकार से कायिक प्रवर्धन भी दो प्रकार का हो जाता है, एक प्राकृतिक कायिक प्रवर्धन और एक कृत्रिम कायिक प्रवर्धन। आज हम प्राकृतिक कायिक प्रवर्धन के बारे में ही विस्तार से चर्चा करेंगे। देखिए प्राकृतिक कायिक प्रवर्धन कितने प्रकार का होता है।
तो प्राकृतिक कायिक प्रवर्धन जिन संरचनाओं से ये प्राकृतिक कायिक प्रवर्धन हो रहा है उन संरचनाओं के आधार पर ही ये अलग-अलग प्रकार से हो सकता है। तो मैं यहाँ प्राकृतिक कायिक प्रवर्धन के लिए लिख सकता हूँ कि यह यानी प्राकृतिक कायिक प्रवर्धन निम्न प्रकार से होता है। यह निम्न प्रकार से होता है। निम्न प्रकार से कैसे होता है? अगर तने से हो रहा है तो हम कहेंगे नंबर पहला या नंबर एक, तने द्वारा कायिक प्रवर्धन। तने से हो रहा है तो तने द्वारा कायिक प्रवर्धन। नंबर दो, जड़ से हो रहा है तो जड़ द्वारा कायिक प्रवर्धन, जड़ द्वारा कायिक प्रवर्धन। पत्ती से हो रहा है तो पत्ती द्वारा कायिक प्रवर्धन। और जननांगों से हो रहा है तो जननांगों द्वारा कायिक प्रवर्धन। तो इस प्रकार से ये प्राकृतिक कायिक प्रवर्धन भी जो है चार प्रकार से हो सकता है, तने द्वारा, जड़ द्वारा, पत्ती द्वारा और जननांगों द्वारा कायिक प्रवर्धन। एक एक करके सबको विस्तार से पढ़ेंगे कि किस जनरली इसमें क्या है, एग्जाम्पल पूछा जाता है कि तने द्वारा किस में होता है, जड़ द्वारा किस में होता है, पत्ती द्वारा कायिक प्रवर्धन किस में होता है और जननांगों द्वारा कायिक प्रवर्धन किस में होता है। लेकिन यहाँ आपके सिलेबस में तने को विस्तार से पढ़ाया गया है। तने, तना जो है अलग-अलग रूपों में पाया जाता है, यानी तने में रूपांतरण पाए जाते हैं। जनरली ये रूपांतरण जो है वो भोजन संचय करने के लिए होता है। कक्षा ग्यारह में आपने पढ़ा भी होगा कि भोजन संचय करने के लिए तना अलग-अलग रूपों में रूपांतरित हो जाता है। तो प्रत्येक अलग-अलग रूप भी आपको पढ़ना है और कौन से रूप के द्वारा किस पादप में कायिक प्रवर्धन होता है वो भी आपको ध्यान रखना है। यहाँ से जनरली एग्जाम में केवल एक नंबर का उदाहरण पूछा जाता है कि किस रूपांतरण के द्वारा किस पादप में कायिक प्रवर्धन होता है। चलिए हम विस्तार से इस पर चर्चा कर लेते हैं। सबसे पहले लेते हैं तने द्वारा कायिक प्रवर्धन। नंबर पहला, तने द्वारा कायिक प्रवर्धन, तने द्वारा कायिक प्रवर्धन। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि तने के अलग-अलग रूपांतरण पाए जाते हैं, तो पहले हम उन रूपांतरणों की बात कर लेते हैं कि तना किन-किन रूपों में पाया जाता है। जनरली जब भी तने की बात आती है तो हमारे दिमाग में एक वृक्ष के अंदर जो तना होता है, जैसे मान लीजिए कि ये एक वृक्ष है और ये इसकी शाखाएं हैं, है ना, तो ये तना है। जनरली हमारे दिमाग में यही इमेज बनती है, लेकिन ये तना कई रूपों में विशिष्ट कार्य करने के लिए रूपांतरित हो सकता है, यानी अलग-अलग रूपों में पाया जा सकता है। तो वो रूप कौन-कौन से हैं, किन-किन रूपों में तना पाया जाता है। जैसे एक रूप है, आपने सुना होगा प्रकंद। नंबर पहला प्रकंद। अब ये प्रकंद किस प्रकार का तना है ये भी साथ के साथ समझ लेते हैं। तो प्रकंद में क्या होता है कि प्रकंद ये भूमिगत तना है। कौन सा तना है? भूमिगत तना है। भूमिगत तना से यहाँ क्या तात्पर्य है? भूमिगत तना से तात्पर्य है कि भूतल के नीचे दबा हुआ होता है। जैसे मान लीजिए कि ये है, इस प्रकार से ये भूतल है और इसके नीचे तना होता है, तो ये भूमिगत तना है। दूसरी बात, भूमिगत तना है। नंबर दो पॉइंट क्या हो जाएगा? नंबर दो पॉइंट हो जाएगा कि ये भूतल के समानांतर गति करता है या वृद्धि करता है, भूतल के समांतर वृद्धि करता है। भूतल के समांतर वृद्धि करने से तात्पर्य कि ऐसे ऊर्ध्वाधर नहीं वृद्धि करता है, बल्कि ऊर्ध्वाधर नहीं वृद्धि करता है, बल्कि इस प्रकार से ये भूतल, ये भूतल और इसी के समानांतर ये ऐसे वृद्धि करेगा, है ना। और दूसरा, इसमें स्पष्ट पर्वसंधियां पाई जाती है, इस प्रकार से शाखाएं होती है और जगह-जगह अलग-अलग इस प्रकार से पर्वसंधियां होती है। तो और इस पे जो दबाव पड़ता है, उस दबाव पड़ने के कारण ये कैसा हो जाता है, ये हो जाता है चपटा। तो ये प्रकंद की कुछ विशेषताएं हैं। पहली विशेषता हो गई कि भूमिगत तना है। नंबर दूसरी विशेषता हो जाती है कि भूतल के समांतर वृद्धि करता है। तीसरी विशेषता इंपॉर्टेंट हो जाती है कि चपटा होता है, क्योंकि इस पर दबाव पड़ता है, ये समांतर गति करता है तो चपटा होता है। और चौथी जो विशेषता है वो ये है कि इस पर स्पष्ट पर्व संधियां पाई जाती है, स्पष्ट पर्व संधियां पाई जाती है। और अनुकूल परिस्थितियों में क्या होता है कि ये स्पष्ट पर्व संधियां जो है, है ना, जैसे मान लो एक, एक बनाते हैं यहाँ पर प्रकंद की, ये इस प्रकार से अलग-अलग शाखाएं होती है प्रकंद में, ना, तो ये इस प्रकार से जगह जगह क्या हो जाएगी, परुसंधियां पाई जाएगी। ये परुसंधियां, ये परुसंधियां, स्पष्ट परुसंधि। और अनुकूल परिस्थितियां आने पर इन पर ये परुसंधियां अंकुरित हो जाती है और ये भूमिगत तो है, यहाँ से अंकुरित होकर के ये इस प्रकार से एक भूमि से बाहर निकलती है, अंकुरित होती है और क्या हो जाता है, एक नए पादप का निर्माण हो जाता है। तो इस प्रकार से प्रकंद भी कायिक परिवर्तन करता है, परुसंधियां अनुकूल परिस्थितियां आने पर नए पादप का निर्माण करती है। और इसका एक आइडल एग्जाम्पल है प्रकंद का, वो है उदाहरण अदरक। तो अब यहाँ पे प्रश्न कैसे बनेगा, ये सारी चीज़ें आपके सिलेबस में नहीं है कि प्रकंद किस प्रकार का तना है, ये केवल मैंने आपको समझाने के लिए बताई है। आपके सिलेबस में केवल तने का टाइप और उसका एग्जाम्पल है। तो आपसे दो तरीके से प्रश्न पूछा जा सकता है। या तो प्रश्न पूछा जाएगा कि प्रकंद के द्वारा कायिक परिवर्धन किसमें होता है, तो उदाहरण होगा अदरक। या दूसरे तरीके से प्रश्न पूछा जाएगा कि अदरक में किसके द्वारा कायिक परिवर्तन होता है, तो आपका आंसर हो जाएगा प्रकंद। बस ये आपसे प्रश्न पूछा जाएगा, एक नंबर का उदाहरण पूछा जाएगा कि प्रकंद का उदाहरण क्या है, अदरक, और अदरक में किसके द्वारा या किस प्रकार का तना पाया जाता है, तो प्रकंद। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तो पहला रूपांतरण हो गया तने का, तने द्वारा कायिक परिवर्तन और किन किन रूपों में हो सकता है, तो एक तना पाया जाता है। अब प्रकंद के ही जैसा एक और एग्जाम्पल होता है घनकंद। तने का एक रूपांतरण होता है घनकंद। देखिए घनकंद क्या है, तो अगर विशेषताएं विशेषताओं की बात करें तो घनकंद भी एक तरह से भूमिगत तना है। तो ये तो प्रकंद और घनकंद की समानता हो गई, तो हम पहचानेंगे कैसे? तो पहली बात भूमिगत तना है, लेकिन इसमें अंतर कहाँ होता है कि जैसा हम वहाँ पढ़ रहे थे कि प्रकंद जो है वो भूतल के इस प्रकार समांतर वृद्धि करता है, लेकिन घनकंद इस प्रकार से वृद्धि नहीं करता है। घनकंद समांतर वृद्धि नहीं करता है, बल्कि ऊर्ध्वाधर ऐसे खड़ी वृद्धि करता है, इस प्रकार से गति करता है। इसको आप क्या कहते हैं, ऊर्ध्वाधर गति करता है, या यूं कहूं कि गति से मेरा तात्पर्य यहाँ है वृद्धि करता है। तो किस प्रकार की वृद्धि करता है, भूमिगत होता है लेकिन भूमि के नीचे ये ऊर्ध्वाधर वृद्धि करता है, जबकि प्रकंद क्या कर रहा था, प्रकंद समांतर वृद्धि कर रहा था। तो ये इसका बेसिक अंतर है। तो वृद्धि कैसी होती है इसमें, ऊर्ध्वाधर वृद्धि होती है। अब ऊर्ध्वाधर वृद्धि होती है तो इस पर अपेक्षाकृत कम दाब पड़ता है, वो तो इस प्रकार समांतर था तो भूतल का पूरा दाब इस पर पड़ रहा था, इसलिए वो क्या हो गया था, चपटा हो गया था। कौन, प्रकंद। लेकिन ये चपटा नहीं होगा, ये कैसा होता है, ये गोलाई लिए होता है, बेलनाकार होता है। गोल की जगह पर मैं एक शब्द ले सकता हूँ बेलनाकार, बेलनाकार होता है। दूसरा, इस पर भी स्पष्ट पर्वसंधियां पाई जाती है।
स्पष्ट पर्व संधियां पाई जाती है। तो पर्व संधियां ही तो अंकुरित होकर के नया पादप बनाएगी, तो पर्व संधियां तो दोनों में पाई जाती है। तो आप प्रकंद और घनकंद में कैसे अंतर कर सकते हैं कि प्रकंद चपटा होता है, भूमि के समांतर वृद्धि करता है, जबकि घनकंद जो है वो बेलनाकार होता है और भूमि में ऊर्ध्वाधर गति करता है। इसका एग्जाम्पल होता है अरबी। इसका एग्जाम्पल क्या होता है? अरबी। अब आप देख सकते हैं कि अरबी और अदरक में कितनी समानता होती है, लेकिन अगर आप आसानी से पहचानना चाहें तो ये हो सकता है इसकी पहचान कि आप अगर दोनों को देखेंगे, कंपैरिजन करेंगे तो अदरक चपटा होता है, जबकि अरबी जो है वो बेलनाकार या गोलाई लिए होती है। तो इस प्रकार से आप इनमें पहचान कर सकते हैं। तो ये हो गया प्रकंद, घनकंद। यहाँ पर भी प्रश्न कैसे बनेगा, तो ये विशेषताएं आपसे नहीं पूछी जाएगी, आपसे सिर्फ पूछा जाएगा कि घनकंद द्वारा कायिक प्रवर्धन किसमें होता है, घनकंद द्वारा कायिक प्रवर्धन किसमें होता है, तो आपका जवाब होगा अरबी में होता है। किसमें होता है? अरबी में होता है। या आपसे पूछा जा सकता है कि अरबी में किस प्रकार का तना पाया जाता है, अरबी में किस प्रकार के तने का रूपांतरण पाया जाता है, तो आपका आंसर होगा घनकंद। तो ये दो हो गया, प्रकंद हो गया, घनकंद हो गया। तीसरे प्रकार के तने की बात करें तो तीसरे प्रकार का तना आपका आता है कंद। नंबर थर्ड कंद। और देखिए कंद किस प्रकार का है। पहली बात ये भी क्या है, ये भी भूमिगत तना है। जितने भी रूपांतरण हैं, क्योंकि जो बाहर है वो तो इस प्रकार का होगा, हमने पहले ही पढ़ लिया, ये जो वायवीय तना है ये है। कुछ अर्धवायवीय तने भी होते हैं, कुछ भूमिगत तने भी होते हैं। अभी हम जिस जिस प्रकार के तनों की बात कर रहे हैं वो कौन से तने पढ़ रहे हैं, सारे भूमिगत। तो कंद भी कैसा है, कंद भी भूमिगत तना है। अब इस कंद का निर्माण कैसे होता है या किस प्रकार का है, तो इसमें आप ऐसे समझिए, जैसे मान लीजिए कि यार ये भूतल है और यहाँ से ये तना भूमिगत तना है। अब ये भूमिगत तने के अंदर कई शाखाएं होती है, इस प्रकार से कई शाखाएं होती है। तो इन शाखाओं के जो अंतिम सिरे हैं वो फूल करके इस प्रकार गांठ लाइक स्ट्रक्चर बना लेते हैं। फूल करके अंतिम सिरे शाखाओं के गांठ लाइक स्ट्रक्चर बना लेते हैं। इन्हीं गांठ लाइक स्ट्रक्चर को क्या कहते हैं, कंद कहते हैं। और इन कंद के ऊपर छोटी-छोटी अपस्थानिक कलिकाएं पाई, पाई जाती है। जैसे आपने आलू को देखा होगा, आलू कई दिनों तक रखा रहता है तो उसके ऊपर इस प्रकार से छोटी-छोटी कलिकाएं बन जाती है। ये कलिकाएं तो अनुकूल परिस्थितियां आने पर इन कलिकाओं से ये कलिकाएं ही अंकुरित होकर के भूमि से बाहर निकलती है और एक नए पादप का निर्माण कर लेती है। तो आप समझ ही गए होंगे कि कंद का एग्जाम्पल क्या है। कंद का एग्जाम्पल है, उदाहरण है इसका आलू।
प्रश्न क्या है? प्रश्न यही है कि कंद द्वारा कायिक प्रवर्धन किसमें होता है? आलू में होता है। आलू में कैसे होता है? अपस्थानिक कलिकाओं के द्वारा, जबकि ऊपर वाला जो दोनों पड़ा था उसमें किसके द्वारा होता है? पर्वसंधियों के द्वारा। पर्वसंधियां अंकुरित होकर के नया पादप बनाएगी, जबकि यहाँ पर अपस्थानिक कलिकाएं अंकुरित हो, पहले अपस्थानिक कलिकाएं निकलेगी और अपस्थानिक कलिकाओं से नया पादप बनेगा। ये ध्यान देना है ना। प्रकंद में पर्वसंधि, पर्वसंधि क्या होती है? देखो कोई भी तना होता है ना, तो तने में जैसे मान लीजिए सबसे कॉमन एग्जाम्पल लेते हैं, आपने गन्ना देखा होगा, तो गन्ने में इस प्रकार की गांठें बीच बीच में इस प्रकार के पार्टीशन होते हैं। तो ये जो भाग है एक भाग, इस भाग को कहते हैं पर्व, और ये वाला भाग भी क्या है? पर्व। और ये भाग जो दोनों पर्वों को जोड़ रहा है, ये भाग क्या कहलाता है? ये भाग कहलाता है पर्व संधि। तो ये बात मैं आपसे बार बार बोल रहा हूँ कि पर्व संधि। तो यहाँ प्रकंद में पर्व संधि होगी, घनकंद में पर्व संधि होगी, इनसे नया पादप बनेगा। आलू में कोई पर्व संधि नहीं होगी, यहाँ आलू में अपस्थानिक कलिकाएं बनेगी और अपस्थानिक कलिकाओं से एक नए पादप का विकास होगा। तो ये कंद हो गया। कंद के बाद आपका अगला एग्जाम्पल आता है भूमिगत तने में नंबर चौथा, शल्क कंद। शल्क कंद, शल्क कंद भी क्या है? तो जैसा कि मैंने बोला ये भी क्या है? भूमिगत तना है। अब शल्क कंद क्यों कहा इसको? तो इसमें क्या होता है एक्चुअल में जो तना होता है वो बहुत छोटा और अपरिपक्व होता है, और इसकी सुरक्षा के लिए इसके चारों ओर क्या होता है, इस प्रकार से शल्क पाए जाते हैं। पत्तियां जो है शल्क बना लेती है, तो पत्तियों का रूपांतरण ही शल्क होता है इस प्रकार से, ठीक है। और यहाँ पर ये ऐसा एक बाहर की तरफ गांठनुमा भाग निकला रहता है, अंदर एक बल्ब लाइक स्ट्रक्चर होता है। तो ये वाला भाग जो होता है एक्चुअल में ये तना होता है। और कौन सा तना? तो मैं कहूँगा ये होता है शल्क से घिरा हुआ है ना, इसलिए इसको कहा जाता है शल्क कंद। और इसका एग्जाम्पल होता है प्याज। अब जनरली क्या होता है, प्याज या लहसुन इसका एग्जाम्पल होता है। तो जनरली क्या होता है कि बच्चे ये समझते हैं कि प्याज पूरा ही जो है तना है, पूरा ही तना है। जी नहीं, प्याज पूरा तना नहीं है। आपने देखा होगा प्याज के पीछे एक छोटा सा बल्ब लगा होता है, एक गांठ लगी होती है, और जब प्याज को आप छीलते जाते हैं तो अंदर से एक बल्ब लाइक स्ट्रक्चर निकलता है। तो ये वाला पोर्शन जो होता है ना, ये वाला पोर्शन केवल तना होता है। बाकी ये जो शल्क हैं जिनको आप खाने में काम में लेते हैं, ये पत्तियां ही होती है। ये तो क्या होती है, ये शल्क जो है ये तो पत्तियां ही होती है। अंदर जो है बल्ब लाइक स्ट्रक्चर निकलता है और बाहर जो ऐसा गांठ लगा रहता है ये तना होता है। अच्छा, गांठ में भी जो तंतु निकले रहते हैं वो जड़ें होती है। तो ये विशेष ध्यान देना है। तो प्याज में तो आप देख ले, देख सकते हैं, तो वैसे सारी चीज़ें पाई जाती है, पत्ती भी है, जड़ भी है, तना भी है, लेकिन जो अंदर बल्ब लाइक स्ट्रक्चर है वो क्या होता है, वो तना होता है, जिसको आप क्या कहते हैं, शल्क से चूंकि वो घिरा हुआ है इसलिए उसको आप क्या कहते हैं, शल्क कंद कहते हैं। बात समाप्त। और एग्जाम में क्या पूछा जाएगा? एग्जाम में सीधा सा सवाल पूछा जाएगा कि शल्क कंद द्वारा कायिक प्रवर्धन किन में होता है? आपका आंसर होगा प्याज और लहसुन। या आपसे यह पूछा जा सकता है कि प्याज व लहसुन में किस प्रकार के तने द्वारा कायिक प्रवर्धन होता है, तो आपका आंसर होगा शल्क कंद। आगे बढ़ते हैं, तो ये तो हो गया भूमिगत तनों के एग्जाम्पल। देखिए एक बार फिर से, आप सिर्फ प्राकृतिक कायिक प्रवर्धन का पहला टाइप तने द्वारा कायिक प्रवर्धन पढ़ रहे हैं, जिसमें आपने पहला पढ़ा है प्रकंद, एग्जाम्पल अदरक, दूसरा पढ़ा है घनकंद, एग्जाम्पल अरबी। अच्छा, इसमें एक और एग्जाम्पल आता है केसर। क्या आता है? केसर भी इसमें एक एग्जाम्पल आता है। आगे बढ़ते हैं, कंद एग्जाम्पल आलू, शल्क कंद एग्जाम्पल प्याज व लहसुन। अब नेक्स्ट टाइप पर आते हैं, तने में ही हम आगे बढ़ते हैं। तो तने में जो चौथा टाइप है वो होता है ऊपरी भूस्तारी। तने द्वारा कायिक प्रवर्धन में जो तने का चौथा रूपांतरण है, वो चौथा रूपांतरण क्या है? चौथा रूपांतरण है ऊपरी भूस्तारी। अब देखो सारों को मैं एक साथ लिख लेता हूं। एक तो होता है ऊपरी भूस्तारी, एक होता है अंतः भूस्तारी, नंबर पांच, अंतः भूस्तारी। एक होता है केवल भूस्तारी। क्लियर करना है इनको, बहुत कंफ्यूजन में डाल देता है नहीं तो ये। और एक लास्ट होता है भूस्तारिका, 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 ऊपरी भूस्तारी, अंतः भूस्तारी, भूस्तारी और भूस्तारिका। प्रत्येक के एग्जाम्पल भी मैं इसके सामने लिख देता हूं ताकि आप पहले याद कर लें। ऊपरी भूस्तारी का उदाहरण क्या है? तो ऊपरी भूस्तारी का उदाहरण है दूब घास, दूब घास। एक होता है अंतःभूस्तारी। अंतःभूस्तारी का एग्जाम्पल क्या हो जाएगा? अंतःभूस्तारी का एग्जाम्पल है पुदीना, पुदीना। भूस्तारी का एग्जाम्पल है स्ट्रॉबेरी और भूस्तारिका का एग्जाम्पल है जलकुंभी।
जलकुंभी। दूब घास, पुदीना, स्ट्रॉबेरी और जलकुंभी। तो ये तो एग्जाम्पल की बात हो गई। अब ये होते क्या है तो इस पर भी हम चर्चा कर लेते हैं, होते क्या है। तो ऊपरी भूस्तारी किस प्रकार का होता है, दूब घास में मैं आपको बताता हूँ। अब प्रत्येक को हम समझते हैं कि होता क्या है। ऊपरी भूस्तारी, अंतः भूस्तारी, भूस्तारी और भूस्तारिका में आप कैसे अंतर करेंगे। तो पहली बात तो ये कि ये भूमिगत है या वायवीय है। तो साहब ना तो ये वायवीय है ना ये भूमिगत है। ये चारों जो टाइप्स हैं ये हैं अर्धवायवीय। क्या है ये? अर्धवायवीय तने हैं। अर्धवायवीय यानी इनका आधा हिस्सा तो कहाँ होता है, वायु में होता है, और आधा हिस्सा कहाँ होता है, भूमि के अंदर होता है। तो इस प्रकार आप इसको क्लियर समझ सकते हैं। अर्धवायवीय ये तने हैं और देखिए कैसे वृद्धि करते हैं, किस प्रकार का ये का रूपांतरण इनमें होता है। तो हम चार भागों में इसको अलग अलग बांट करके पढ़ते हैं। जैसे सबसे पहले हम ऊपरी भूस्तारी की बात करते हैं। तो ऊपरी भूस्तारी में क्या होता है भाई, जैसे मान लीजिए कि यार ये भूमि का तल है, भूतल है। अभी इस भूतल पर ये दूब घास, जैसे हमने एग्जाम्पल लिखा इसका कि दूब घास एक ऊपरी भूस्तारी। तो दूब घास कैसे वृद्धि करती है, मान लीजिए कि ये कोई पादप का आधारी भाग है और यहाँ से ये घास वृद्धि करती है। तो यहाँ ये उसकी परुसंधि है और यहाँ से कुछ शाखाएं निकल करके कहाँ चली जाती है, भूमि में चली जाती है। और यहीं से एक शाखा निकल करके भूमि के समानांतर ऊपर से वृद्धि करती है और कुछ दूरी पे जाने के बाद एक परुसंधि से फिर कुछ अपस्थानिक जो है जड़ें निकलती है, ये जड़ें हैं, अपस्थानिक जड़ें निकलती है और ये जड़ें भूमि में चली जाती है। बाकी तना जो है एक नए पादप का यहाँ पर निर्माण कर लेता है। फिर यहाँ से ये शाखाएं, हालांकि मैं एक ही दिशा में बढ़ा रहा हूँ पर जनरली सब दिशाओं में ऐसा हो रहा है, इधर भी बढ़ रहा है, फिर यहाँ पर थोड़ी देर आगे वृद्धि करने के बाद जड़ें अंदर चली जाएगी और एक पादप जो है घास की पत्तियां वगैरह वो ऊपर चली जाएगी और ये तना है। तो इस प्रकार से ये वृद्धि करेगा, नीचे जड़ें निकल जाएगी। मैं इसी दिशा में बता रहा हूँ आपको। ये तना फिर आगे बढ़ा, फिर यहाँ पर एक परुसंधि पे क्या हुआ, एक परुसंधि आई और परुसंधि से कुछ अपस्थानिक जड़ें भूमि में धंस गई और यहाँ से कुछ पत्तियां विकसित हुई। फिर ये तना आगे बढ़ा और आगे बढ़ के फिर परुसंधि से कुछ जड़ें अंदर चली गई भूमि में और यहाँ एक नया पादप बन गया, नई घास का निर्माण हो गया। अब क्या होता है, जब इसकी लंबाई काफ़ी ज़्यादा हो जाती है तो फिर ये बीच बीच में से क्या हो जाता है, ब्रेक हो जाता है। क्या हो जाता है, टूट जाता है, बीच बीच में से तना टूट जाता है और इस प्रकार से ये पूरा एक जो घास का पादप है ये नया एक पादप का निर्माण हो जाता है। तो ये एक जनन की ही प्रोसीजर हुई और इस प्रकार से जितना भी बड़ा ग्राउंड होता है उसमें पूरी की पूरी घास फैल जाती है। तो इस प्रकार का जो तना है, देखा होगा आपने क्या पढ़ा हमने कि ये ऐसे भूमि में समानांतर, भूमि भूतल के समानांतर ऊपर की ओर गति करता है और बीच बीच में परुसंधियों से जड़ें विकसित होती है जो भूमि में धंस जाती है और एक नए पादप का वहां पर विकास होता है। तो ये इस प्रकार का जो तने का रूपांतरण है ये क्या कहलाता है, ये कहलाता है ऊपरी भूस्तारी। और किस में पाया जाता है भाई, तो ये पाया जाता है दूब घास में। किस में पाया जाता है, दूब घास में।
अब इसी के साथ हम दूसरा पढ़ते हैं अंतर्भूस्तारी। अंतर्भूस्तारी में क्या होता है? अंतर्भूस्तारी में भी ऐसे ही समझते हैं जैसे ये भूतल है। अब नाम से स्पष्ट ना, ऊपरी भूस्तारी और अंतर्भूस्तारी। तो ऊपरी भूस्तारी और अंतर्भूस्तारी में क्या अंतर है भाई? यहाँ तो तना ऊपर जा रहा था ऊपरी भूस्तारी में तो, और इसमें क्या जाएगा, नीचे से समानांतर वृद्धि करेगा। जैसे पुदीना में क्या होता है, मान लीजिए यार ये पुदीना का पादप है, ठीक है ना, और यहाँ से इस आधारी भाग से कोई शाखा निकलती है तने की, और ये शाखा क्या होती है, ऊपर गति नहीं करती है, भूमि में धंस जाती है। और भूमि में धंसने के बाद कुछ दूरी तक समानांतर नीचे से गति करती है, और कुछ दूरी तक चलने के बाद एक स्थान पर फिर परुसंधियों से एक नई नए पादप का विकास होता है और भूमि से बाहर निकल जाता है। तो इस प्रकार से ये यहाँ पर पुदीना, फिर यहाँ से एक आधारी भाग की शाखा जमीन में धंस जाएगी वापस, और फिर नीचे से गति करेगी, कुछ दूरी बाद वृद्धि करने के बाद फिर वापस बाहर निकल करके एक नए पादप का निर्माण कर लेगी, और इसकी अपस्थानिक कलिकाएं नीचे की तरफ क्या करेगी, अप, सॉरी परुसंधि से नीचे की तरफ अपस्थानिक जड़ों का निर्माण होगा इस प्रकार से। तो ये जो तना मूवमेंट कर रहा है भूमि के नीचे समानांतर, इस प्रकार के तने को आप क्या कहते हैं, इस प्रकार के तने को आप कहते हैं अंतः भूस्तारी। और किसमें पाया जाता है ऐसा? पुदीना में पाया जाता है। किसमें पाया जाता है? पुदीना में पाया जाता है। भूस्तारी में क्या होता है, तो भूस्तारी में आप ऐसे समझ सकते हैं कि भूस्तारी में जैसे मान लीजिए, वापस वही एग्जाम्पल लेते हैं कि ये भूतल है, सॉरी ये भूतल है, और यहाँ से क्या होता है कि भूस्तारी में जैसे कोई एक पादप है, है ना, ये कोई पादप है, ये इसकी जड़ें हैं। अब यहाँ आधारी भाग से शाखा निकलेगी, ठीक है। अब देखो तीनों में अंतर समझना, यहाँ पर जो तना था वो बिल्कुल भूमि पे रेंग कर गति कर रहा था, ये बिल्कुल रेंग कर गति कर रहा था, और आगे जाने के बाद एक परुसंधि से जड़ें निकल रही थी जो भूमि में जा रही थी, और एक नया पादप का विकास हो रहा था। यहाँ पर जो तना है वो भूमि के नीचे आ गया है और नीचे समानांतर वृद्धि करके कुछ दूरी बाद वापस बाहर निकल करके एक नए पादप का निर्माण कर रहा है। अब ये जो आप पढ़ रहे हैं तीसरा टाइप भूस्तारी, कौन सा? भूस्तारी। तो इस भूस्तारी में क्या हो रहा है, यहाँ लिख देता हूं भूस्तारी। भूस्तारी में क्या हो रहा है कि आधारी भाग से ही बिल्कुल इस ऊपरी भूस्तारी की तरह ही ऊपर से कोई शाखा निकल, लेकिन वो रेंग कर गति नहीं करती है, वो कुछ दूरी तक ऐसे वायवीय गति करती है, और वायवीय गति करने के बाद वो जमीन में यहाँ पर संपर्क में आती है, और जो पर्व संधि है वहां से नीचे की तरफ तो जड़ें विकसित हो जाती है और ऊपर की तरफ क्या हो जाता है, एक नया पादप विकसित हो जाता है।
ठीक है। फिर वापस यहाँ आधारी भाग से एक शाखा निकलेगी जो वायवीय गति करेगी। ध्यान दीजिए, रेंगकर गति नहीं करेगी। रेंगकर गति करेगी तो फिर वो क्या हो जाएगा? वो हो जाएगा ऊपरी भूस्तारी। वायवीय गति करेगी तो फिर क्या हो जाएगा? भूस्तारी। और यहाँ जमीन में धंसकर यहाँ से ऐसे जड़ें विकसित होगी और ऊपर एक नया पादप विकसित हो जाएगा। तो इस प्रकार से ये जो एक पादप से ये अलग-अलग पादप बन रहे हैं, ये तने के द्वारा बन रहे हैं। तो ये तने द्वारा कायिक परिवर्धन हुआ और ये रूप क्या कहलाता है तने का? ये रूप कहलाता है भूस्तारी। और ऐसा किसमें होता है? तो हमने एग्जाम्पल लिख लिया पहले, ऐसा किसमें होता है? ऐसा होता है स्ट्रॉबेरी में। तने का अंतिम रूपांतरण हम पढ़ते हैं जिसको आप कह रहे हैं भूस्तारिका। क्या पढ़ रहे हैं हम? भूस्तारिका। यहां लिखते हैं भूस्तारिका। देखिए भूस्तारिका में क्या होता है और भूस्तारिका का एग्जाम्पल क्या है? तो इसका एग्जाम्पल है जलकुंभी। क्या एग्जाम्पल है इसका? जलकुंभी। और इसमें क्या होता है? इसमें अभी तक तो हम जितनी भी बात कर रहे थे वो भूतल को माध्यम बना करके बात कर रहे थे, लेकिन यहाँ जो पादप है वो भूमि में नहीं उगता है। ये पादप होता है जलीय पादप। क्या होता है? जलीय पादप। ये जल की सतह है, जल की सतह। और जैसा भूस्तारी में आप देख रहे हैं कि कुछ समय के लिए तना वायवीय वृद्धि करता है और फिर जस्ट अ मिनट, इसके जैसा नहीं, ऊपरी भूस्तारी जैसा। जैसे ऊपरी भूस्तारी में आपने क्या देखा था कि तना पहले भूमि पे रेंगकर वृद्धि करता है और भूमि पे कुछ समय तक रेंगकर वृद्धि करने के बाद एक पर्व संधि से जड़ें विकसित होती है जो भूमि में चली जाती है और ऊपर की तरफ एक नए पादप का, एक वायवीय भाग का प्ररोह का निर्माण हो जाता है। यही बात में अगर इस भूतल की जगह जल की सतह आ जाए तो फिर इसको आप ऊपरी भूस्तारी नहीं कहेंगे, इसको आप क्या कहेंगे? इसको आप भूस्तारिका कहेंगे। मतलब बिल्कुल सेम ऊपरी भूस्तारी के जैसा होता है कि एक पादप होता है, एक पादप होता है, ये पादप का ये वायवीय भाग प्ररोह, और इस प्ररोह से क्या होता है, आधारी भाग से एक शाखा निकलती है जो जल की सतह पर तैरती हुई गति करती है। वहां तो रेंगती हुई गति करती है, यहाँ तैरती हुई गति करती है। और कुछ समय पश्चात पर्व संधि से नीचे की तरफ ऐसे जड़ें निकलती है और यहाँ एक वायवीय भाग प्ररोह का निर्माण हो जाता है, तो एक नया पादप बन जाता है। फिर वापस एक आधारी शाखा जल की सतह पर तैरकर आगे गति करती है और कुछ दूरी तय करने के बाद वापस पर्व संधि से शाखाएं या जड़ें निकलती है जो जल में चली जाती है और बाकी ऊपर की तरफ प्ररोह का निर्माण होता है और इस प्रकार से एक नया पादप बन जाता है। तो ये जो इस प्रकार का जो तना है, ये तना क्या कहलाता है? भूस्तारिका कहलाता है। और भूस्तारिका के द्वारा कायिक प्रवर्धन किसमें होता है? जलकुंभी में होता है। तो यह आपने समाप्त किया तने द्वारा कायिक प्रवर्धन। देखिए क्या पढ़ा है, एक बार पूरा रिवीजन कर लेते हैं कि आपने क्या-क्या पढ़ा है। तने द्वारा कायिक प्रवर्धन में आपने, है ना, एक बार दोहरान कर लेते हैं इसका। आप पढ़ रहे थे तने द्वारा कायिक प्रवर्धन, तने द्वारा कायिक प्रवर्धन। और तने द्वारा कायिक प्रवर्धन में आपने अलग-अलग तने के विषय में पढ़ा, तो मैं यहाँ पर लिखता हूँ और आप मन में ही दोहराना कि कौन से तने में किसके, अ, किसके द्वारा कायिक, अ, सॉरी, कौन से तने के द्वारा किसमें कायिक प्रवर्धन होता है। जैसे नंबर पहला प्रकंद, आप मन में दोहराइए फिर मैं बाद में लिखूंगा। प्रकंद द्वारा कायिक प्रवर्धन किसमें होता है, आंसर लिखिए यहाँ पे। नंबर दो घनकंद द्वारा किसमें होता है, यहाँ आंसर लिखिए। कंद का एग्जाम्पल शल्क कंद का एग्जाम्पल, ऊपरी भूस्तारी का एग्जाम्पल, अंतःभूस्तारी का एग्जाम्पल, भूस्तारी का एग्जाम्पल और भूस्तारिका का एग्जाम्पल। चलिए बताइए क्या लिखा आपने। हाँ, प्रकंद द्वारा किसमें होता है? प्रकंद द्वारा होता है अदरक में। घनकंद द्वारा अरबी या केसर में। कंद द्वारा आलू में। शल्क कंद द्वारा प्याज या लहसुन में। ऊपरी भूस्तारी द्वारा किसमें होता है? दूब घास में। अंतर्भूस्तारी द्वारा पुदीना में। भूस्तारी द्वारा किसमें होता है? तो भूस्तारी द्वारा होता है स्ट्रॉबेरी में।
और लास्ट भूस्तारिका द्वारा किसमें होता है? जलकुंभी में। परीक्षा में यहाँ से प्रश्न आता है कितने नंबर का? एक नंबर का, तो अच्छे से इन एग्जाम्पल्स को याद कर लेना। आगे बढ़ते हैं। आपने पढ़ा था, हम काय, प्राकृतिक कायिक प्रवर्धन पढ़ रहे थे, ये प्राकृतिक कायिक प्रवर्धन, और हमने पढ़ा था कितने प्रकार का होता है, चार प्रकार का। तने द्वारा, दूसरा जड़ द्वारा, तीसरा पत्ती द्वारा और चौथा जननांगों द्वारा। तो आज हमने केवल कौन सा फिनिश किया है? तने द्वारा कायिक प्रवर्धन। समय ज़्यादा हो गया है, वीडियो काफ़ी लंबी हो गई है। कल की क्लास में हम डिस्कस करेंगे कि जड़ द्वारा कायिक प्रवर्धन कैसे होता है, पत्ती द्वारा कैसे और किन पादपों में होता है, जननांगों द्वारा कैसे और किन पादपों में होता है। आज के लिए इतना काफ़ी है, पढ़ते रहिए।